नमस्कार, हिंदी कक्षा में आपका हार्दिक स्वागत और अभिनंदन है। प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब और आपकी पढ़ाई कैसी चल रही है? मुझे उम्मीद है कि आप लोग अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे। हालांकि कोविड नाइन्टीन के चलते समुचित कक्षाएं नहीं लग पा रही हैं, हम इतने अच्छे प्रकार से अध्ययनरत नहीं हो पा रहे हैं जितना हम विद्यालय में नियमित रूप से अध्ययन करते हैं। हालांकि प्रत्येक विषय के शिक्षक बहुत मेहनत के साथ आपको ऑनलाइन शिक्षा देते हैं, लेकिन बहुत सारे कारणों की वजह से, चाहे वो इंटरनेट प्रॉब्लम लगा लीजिए या फिर फ़ोन की सुविधा ना होने के कारण लगा लीजिए, कुछ बच्चे इसका लाभ नहीं उठा पा रहे हैं। तो हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड ने एक सराहनीय कदम उठाया है कि पाठ्यक्रम को कम करने का। हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड ने सभी कक्षाओं के सभी विषयों के पाठ्यक्रम को लगभग 30% तक कम कर दिया है। अब हम ग्यारहवीं कक्षा के पाठ्यक्रम को देखेंगे कि कौन-कौन से अध्याय पाठ्यक्रम से हटा दिए गए हैं। ग्यारहवीं कक्षा में दो पुस्तकें निर्धारित की गई हैं, आरोह और वितान। आरोह में काव्यखंड और गद्यखंड दो भाग हैं और वितान में आपके अध्याय हैं। आरोह के काव्यखंड से देखते हैं कौन-कौन से पाठ हमारे शामिल हैं। आरोह पुस्तक के गद्य खंड में हमारे दस अध्याय हैं। प्रेमचंद जी द्वारा रचित कहानी नमक का दरोगा, कृष्णा सोबती द्वारा रचित मियाँ नसीरुद्दीन, सत्यजीत राय द्वारा रचित अप्पू के साथ ढाई साल, बाल मुकुंद गुप्त का विदाई संभाषण, शेखर जोशी का गलता लोहा एक कहानी है, कृष्णनाथ द्वारा रचित स्पीति में बारिश, मन्नू भंडारी द्वारा रचित नाटक रजनी, कृष्ण चंद्र द्वारा रचित जामुन का पेड़, जवाहरलाल नेहरू द्वारा रचित अध्याय भारत माता और सैयद हैदर रजा द्वारा रचित आत्मा का ताप। ये हमारे पाठ्यक्रम में निर्धारित किए गए हैं पाठ। अब हम देखते हैं कि इनमें से कौन से पाठ पाठ्यक्रम से हटा दिए गए हैं। पहला है सत्यजीत राय द्वारा रचित अप्पू के साथ ढाई साल, बाल मुकुंद द्वारा रचित विदाई संभाषण, मन्नू भंडारी द्वारा रचित नाटक रजनी और सैयद हैदर रजा द्वारा रचित आत्मा का ताप पाठ पाठ्यक्रम से हटा दिए गए हैं। अब हम देखते हैं काव्यखंड में। पहले हम ये देखेंगे कि काव्यखंड में हमारे कौन-कौन से अध्याय निर्धारित किए गए हैं। कबीर की हैं हम तो एक एक करी जाना और संतो देखत जग बौराना।
मीरा के पद, राम नरेश त्रिपाठी द्वारा रचित कविता पथिक, सुमित्रा नंदन पंत की कविता वे आँखें, भवानी प्रसाद मिश्र द्वारा रचित कविता घर की याद, त्रिलोचन जी की कविता चंपा काले काले अक्षर नहीं चीनती, दुष्यंत कुमार की गज़ल, अक्का महादेवी की कविता है हे भूख मत मचल और हे मेरे जूही के फूल जैसे ईश्वर, अवतार सिंह पाश द्वारा रचित कविता सबसे खतरनाक, निर्मा पुतुल की कविता है आओ मिलकर बचाएँ। अब हम ये देखते हैं कि इनमें से कौन सी कविताओं को आपके पाठ्यक्रम से हटा दिया गया है। ध्यानपूर्वक सुनिए बच्चों। पहली कविता है राम नरेश त्रिपाठी द्वारा रचित पथिक कविता, ये पाठ्यक्रम से हट गई है। त्रिलोचन जी की कविता चंपा काले काले अक्षर नहीं चीनती, इसे भी पाठ्यक्रम से हटा दिया गया है। और अक्का महादेवी द्वारा रचित कविता, दोनों ही कविताएँ छोटी छोटी कविताएँ हैं, हे मेरे जूही के फूल जैसे ईश्वर और हे भूख मत मचल, ये दोनों ही कविताएँ आपके पाठ्यक्रम से हटा दी गई हैं। अवतार सिंह पाश की कविता सबसे खतरनाक, ये भी आपके पाठ्यक्रम में शामिल नहीं है। यहाँ पर बच्चों आपने सुना और देखा कि पाठ्यक्रम में कौन-कौन से अध्यायों को हटा दिया गया है। काव्यखंड और गद्यखंड के दोनों खंडों पर हमने नज़र दौड़ाई कि कौन से कौन से अध्याय हटा दिए गए हैं, हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड द्वारा पाठ्यक्रम से हटा दिए गए हैं। अब हम देखते हैं हमारी दूसरी पुस्तक कौन सी है, वितान। उसमें तीन अध्याय हैं और तीनों को ही रखा गया है, उसमें से किसी भी अध्याय को काटा नहीं गया है। और व्याकरण में क्या है हमारे, संधि, समास, वाक्य शोधन और अपठित गद्यांश, ये सभी शामिल किए गए हैं। इसके बाद हमारे पाठ्यक्रम में निर्धारित एक और पुस्तक है अभिव्यक्ति और माध्यम। उसमें किसी भी अध्याय को हटाया नहीं गया है, लेकिन फिर भी एक बार हम देख लेते हैं कि कौन-कौन से अध्याय पाठ्यक्रम में शामिल हैं हमारे। पहला अध्याय है जनसंचार के माध्यम, दूसरा डायरी लिखने की कला, तीसरा है पत्रकारिता के विविध आयाम, चौथा है कथा पटकथा, आगे है कार्यालय लेखन और प्रक्रिया, फिर है स्ववृत्त लेखन और रोजगार संबंधी आवेदन पत्र, अंतिम है शब्दकोश संदर्भ ग्रंथों की उपयोग विधि, मतलब डिक्शनरी को कैसे देखा जाता है। तो समझ आशा है ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको पाठ्यक्रम से संबंधित कोई भी वीडियो देखनी है तो Hindi classes by doctor Asha channel को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करना मत भूलिए। धन्यवाद।